Welcome to English Elevation. Today I will be reading a story that's incredibly beneficial for English learners. Today's story is titled The Redemption of Alice and Ben, a Tale of Transformation. इस रेडम्पशन का मतलब होता है प्रतिदान। जैसे दो लोगों में जो भी उनका बिहेवियर था बुरा सा, वो एकदम से चेंज हुआ। तो ये एक ट्रांसफॉर्मेशन की कहानी है जो अब हम रीड करेंगे। Once upon a time, in a quaint little village nestled among rolling hills, there lived two neighbors named Alice and Ben. They were known throughout the village for their incessant quarrels and petty arguments. Once upon a time means एक बार की बात है, इन अ क्वेंट यानी एक बहुत ही सुंदर सा छोटा सा विलेज था जहाँ पे बहुत से लोग रहते थे और ये जो गांव था ये रोलिंग हिल्स पे था। रोलिंग हिल्स का मतलब होता है एक ऐसी जगह जो कि कंट्री साइड हो, जहाँ पर बहुत ज़्यादा इंडस्ट्री नहीं होती, ऐसी जगह को हम रोलिंग हिल्स कहते हैं। There lived two neighbours, वहाँ पे दो नेबर्स रहते थे जिनका नाम एलिस एंड बेन था। वो जाने जाते थे उस पूरे विलेज में अपने झगड़ों के लिए और बिना मतलब कि फालतू आर्ग्यूमेंट्स के लिए पूरे गांव में वो जाने जाते थे। Each day seemed to bring a new dispute and their feud had become the talk of the town. Alice and Ben were like two peas in a pod, always at odds with one another. अब मैं इसका हिंदी मीनिंग बताती हूँ। Each day seem to bring a new dispute, इसका मतलब होता है कि उनके बीच में हर रोज एक झगड़ा होता था। और यहाँ पे फ्यूड का जो मतलब होता है वो long standing and often bitter conflict, यानी उनके बीच के जो कॉन्फ्लिक्ट होते थे बहुत ही बुरे वाले होते थे, बहुत लड़ाई झगड़ा होता था उन दोनों के बीच में। इसके बाद है अगला, and their feud had become the talk of the town, और उनका ये जो झगड़ा था वो पूरे टाउन में चर्चा का विषय बन चुका था। Alice and Ben were like two peas in a pod. Two peas in a pod जो है ये एक ईडियम है जिसका मतलब होता है जब दो लोग बिहेवियर में एक समान होते हैं तो वहाँ पे हम two peas in a pod का यूज कर सकते हैं। Always at odds with one another, तो ये जो दोनों थे ये बिल्कुल एक जैसे थे लड़ाई झगड़े में और हमेशा एक दूसरे के विरोध में ही रहते थे। If Alice planted a row of sunflowers in her garden, Ben would plant two rows of roses just to outdo her. अगर एलिस अपने गार्डन में सनफ्लावर्स की एक रो लगाती थी तो उसको पीछे करने के लिए अपने से, यानी अपने आप को ज़्यादा बेहतर साबित करने के लिए जो बैन था वो रोज की यानी गुलाबों की दो पंक्ति लगाता था या दो कतारें प्लांट करता था। तो यहाँ पर एक वर्ड यूज हुआ है आउटडू। आउटडू का मतलब होता है जब हम अपने आप को दूसरों से ज़्यादा बेहतर साबित करने की कोशिश करते हैं, उन्हें कॉम्पिटिशन देते हैं कि हम तुमसे ज़्यादा अच्छे हैं, तो इसको उसके लिए आउटडू वर्ड यूज किया जाता है जिसका मतलब होता है बेहतर होना।
If Ben painted his house blue, Alice would paint hers a brighter shade of azure. Their rivalry knew no bounds and it seemed there was no end in sight. इस सेंटेंस का मतलब ये है कि अगर बैन अपने हाउस को, घर को नीले रंग से अगर पेंट करता था, तो एलिस भी अपने घर को ब्राइटर शेड जो होता है ना नीले रंग का, उसके लिए अज्यूर वर्ड यूज किया जाता है, तो उससे भी ज़्यादा ब्राइट शेड नीले रंग का वो यूज करती थी अपने घर को पेंट करने के लिए। There rivalry, rivalry का मतलब होता है एनिमिटी, दुश्मनी। न्यू नो बाउंड्स, अब उनकी दुश्मनी की कोई सीमा ही नहीं रह गई थी और ऐसा लगता था इसका कोई अब अंत है ही नहीं, मतलब इनकी दुश्मनी कभी भी ख़त्म नहीं होने वाली, इतना उन दोनों में कॉम्पिटिशन था। One day, tired of the constant bickering, the village elder decided to intervene. He called Alice and Ben to his home and sat them down for a heart to heart talk. एक दिन उनकी लगातार इस बिकरिंग, बिकरिंग का मतलब होता है कलह होना, तू तू मैं मैं से तंग आकर जो विलेज का एल्डर था, सबसे बड़ा था, उसने डिसाइड किया उनके बीच में इंटरवीन करने का, हस्तक्षेप करने का। He called Alice and Ben, उसने एलिस एंड बैन को अपने घर बुलाया और sat them down for a heart to heart talk, और हार्ट टू हार्ट टॉक करने के लिए उनको बुलाया। हार्ट टू हार्ट टॉक का मतलब होता है यहाँ पर जब कोई सिंसियर होकर के और बातचीत करता है, अपना एक्सपीरियंस बताता है और ओपनली और ऑनेस्टली बात की जाती है, जिसमें अपनी फीलिंग्स कि अगर हम इस तरह से लड़ाई झगड़े करेंगे तो उसका क्या असर होगा हमारी लाइफ पर, जिसमें वो पर्सन अपना पर्सनल एक्सपीरियंस भी बताए, तो इस तरह की टॉक को बोलते हैं हार्ट टू हार्ट टॉक, दिल से दिल की बात। इस तरह की बात करने के लिए उस एल्डर पर्सन ने उनको अपने घर बुलाया। Your endless squabbles are tearing this community apart, he said sternly. It's time you both learned the value of cooperation and compromise. Alice and Ben listened intently, but old habits die hard. Your endless squabbles, squabbles का मतलब होता है आर्ग्यूमेंट, जो तुम्हारे ये तकरार है, झगड़े हैं, ये एंडलेस है, इसकी कोई अंत है ही नहीं। तुम्हारे झगड़ों की वजह से ये जो कम्युनिटी है हमारी, ये जो समुदाय है, इसमें भी मतभेद पैदा हो रहा है। उस एल्डर पर्सन ने बहुत ही कठोर स्वर में ऐसा उन दोनों को बोला, एलिस एंड बैन को। It's time you both learn, अब समय आ गया तुम दोनों को कॉपरेशन यानी सहयोग एंड कॉम्प्रोमाइज़ का मतलब होता है समझौता, ये वेल कैसे किया जाता है इस बात को तुम्हें समझना ही पड़ेगा। Alice and Ben listen intently, Alice और बैन जो थे इस बात को इसी मतलब से समझ रहे थे, लेकिन ओल्ड हैबिट्स डाई हार्ड, ये डाई हार्ड एक फ्रेज है जिसका मतलब होता है कि कोई व्यक्ति जो बहुत ही टफ होता है, रेजिलिएंट होता है, स्टबर्न होता है, उसकी आदतें बहुत जल्दी नहीं छूटती। अगर हम उसको बोले कि तुम्हें पोलाइट बनना है तो इतनी आसानी से ये नहीं होता। ये दोनों ही एक दूसरे से लड़ते थे, इनमें दोनों में बुरी आदतें थी लड़ने की। तो इस बात का यहाँ पे यही मतलब है कि ये इतनी जल्दी ये जो इनकी आदतें थी नहीं बदलने वाली थी, नहीं खत्म होने वाली थी इनकी आदतें लड़ाई झगड़े की।
As soon as they left the elder's house, they were back at it again, arguing over the most trivial matters. Frustrated, the elder decided to employ a different approach. He summoned Alice and Ben once more and presented them with a challenge. As soon as they, यानी जैसे ही वो एल्डर के घर से निकले, उस बड़े आदमी के, जो भी गांव का एल्डर पर्सन था, उसके घर से जैसे ही वो दोनों बाहर आए, उसका घर छोड़ा उन्होंने, वो दोबारा से आर्ग्यू करने लगे, वो भी ट्रिवियल मैटर्स पर, बेफिजूल की बात। ट्रिवियल का मतलब जो बातें यूजफुल नहीं होती उनके ऊपर वो दोबारा बहस करने लगे। फ्रस्ट्रेटेड, ऐसा देखकर जो वो एल्डर पर्सन था उसे बहुत ही फ्रस्ट्रेशन हो गया, गुस्सा आ गया। फ्रस्ट्रेट होकर के उसने सोचा अब मैं इनके लिए डिफरेंट आइडिया या अप्रोच लगाऊंगा और तभी ये दोनों सुधरेंगे। ही समन, उसने एलिस एंड बैन को, समन का मतलब होता है कि ऐसा आदेश देना जिसकी वजह से उस पर्सन को हाजिर होना पड़े, वहाँ पर उपस्थित होना पड़े। तो उसने समन किया एलिस और बैन को और वो दोनों वहाँ पे प्रेजेंट हुए और उनके लिए उसने एक चैलेंज तैयार कर रखा था। एक बार दोबारा उसने उनको समन करके बुलाया और बोला कि presented them with a challenge, और एक चैलेंज उनके सामने पेश किया। For the next month he said, I want you two to try something different. Instead of retaliating against each other, I want you to respond with kindness and understanding. Let's see if a little goodwill can mend your broken relationship. तो अब हम इसको हिंदी में बताते हैं। नेक्स्ट मंथ यानी अगले मंथ के लिए उसने कहा, I want, मैं चाहता हूँ कि तुम दोनों को कुछ डिफरेंट सा कुछ करो, बजाय इसके एक दूसरे के खिलाफ रिटेलिएटिंग बिहेवियर दिखाओ। रिटेलिएटिंग का मतलब होता है जब कोई रिस्पॉन्ड करता है किसी एक्शन के ऊपर और वो उसके जवाब में वो भी वही एक्शन करे, अगर कोई मारे तो वो भी उसके जवाब में उसको स्लैप करे, तो इसका मतलब था retaliating behaviour. I want you to respond with kind, मैं चाहता हूँ कि तुम दोनों का जो रिस्पॉन्ड हो वो काइंडनेस के साथ हो और आपसी समझ के साथ हो। Let's see, देखते हैं ये जो लिटिल गुडविल है तुम्हारे ब्रोकन, टूटे हुए रिलेशनशिप को मैंड यानी मरम्मत कर पाती है, ठीक कर पाती है। यहाँ पे लिटिल गुडविल जो है इसका मतलब होता है और small amount of kindness, generosity और पॉजिटिव रिगार्ड टुवार्ड्स अदर, यानी एक दूसरे के प्रति उनमें जेनरोसिटी हो, काइंडनेस हो और जेनरोसिटी और पॉजिटिविटी भी हो, तो वहाँ पे हम गुडविल को यूज करते हैं। At first Alice and Ben were sceptical. How could they possibly change their way after years of animosity? But the elders' word struck a chord and they reluctantly agreed to give it a try. शुरुआत में ऐसा हुआ, एलिस और बैन दोनों ही उलझन में थे। स्केप्टिकल का मतलब था उलझन में होना। How could they, वो कैसे अपना इतने सालों की जो दुश्मनी है उसे कैसे चेंज कर सकते हैं, जो इतने सालों से उनकी दुश्मनी का रास्ता उन्होंने चुना था उस रास्ते को वो कैसे चेंज कर सकते थे। But the elders word struck a chord. Struck a chord जो है ये एक हमारा फ्रेज है जिसका मतलब होता है अगर कोई हमसे कोई बात कह रहा है कि ये काम करो तो हमें वो बात दिल को छू जाए और हमें वो काम करना पड़े, उसके वर्ड हमारे दिल को छू जाए, स्टक कर जाए।
तो इसका यहाँ पे यही मतलब था बट the elders word, लेकिन उस बड़े इंसान के, जो बड़ा आदमी था उनके गांव का, उसके वर्ड उसे स्टक कर गए उन दोनों को। And they reluctantly agree to give it a try, और बिना किसी मन के यानी बिना मर्जी के वो दोनों इस कोशिश को करने के लिए एग्री हो गए, तैयार हो गए। रेलुकेंटली का मतलब होता है जब हम कुछ करने के लिए किसी को कहा जाए लेकिन वो हेजिटेशन उसको फील हो, उसकी इच्छा ना हो उस काम को करने की, और उसमें कोई एंथुसियाज्म और ईगरनेस ना हो, तो वहाँ पे हम रेलुकेंटली वर्ड को यूज करते हैं। The first few days were the hardest. Every instinct urged them to lash out at each other, but they bit their tongues and forced a smile instead. Slowly but surely something remarkable began to happen. First few days यानी कुछ दिनों में, जो पहले के कुछ दिन थे वो बहुत ही कठिन थे दोनों के लिए। एवरी इंस्टिंक्ट अर्ज देम, उन्हें हर एक बात पर जो था गुस्सा आता था एक दूसरे के प्रति। But they bit their tongues and force a smile instead, लेकिन एक दूसरे से उलझने की बजाय उन्होंने सोचा उन्हें ज़बरदस्ती हंसना पड़ा। Because ये शर्त थी कि आपको एक दूसरे के प्रति जो आपका व्यवहार होना चाहिए अच्छा होना चाहिए और आप दोनों को कॉम्प्रोमाइज़ करना आना चाहिए और कॉपरेट करना आना चाहिए। ये शर्त थी ना जो बड़े एल्डर पर्सन ने उनके गांव के दी थी। तो उन्हें ज़बरदस्ती हंसने के लिए और मुस्कुरा कर रहने के लिए वो मजबूर थे। स्लोली, धीरे धीरे, लेकिन श्योरली, निश्चित रूप से एक रिमार्केबल जो बिगिनिंग होने वाली थी वो शुरू हो चुकी थी, यानी जो बदलाव था वो दिखने लगा था। As they responded to each other's provocations with patience and compassion, the tension between them began to dissipate. They started to see each other not as adversaries but as neighbors in need of understanding. As they responded to each other's provocation. Provocations का मतलब होता है जब हम अपने किसी काम से किसी को उकसाते हैं झगड़ा करने के लिए, उन्हें नाराज करते हैं, वो जानबूझ के एक्शन किया जाता है, तो उसके लिए वर्ड यूज होता है प्रोवोकेशंस। तो जो भी वो एक दूसरे को रिस्पॉन्ड करने पहले प्रोवोकेशंस वगैरह करते थे, अब वो उसे पेशेंस के साथ और कंपैशन के साथ मतलब डील करते थे, अब वो उकसाने में नहीं आते थे। तो जो उनके बीच की जो टेंशन थी वो धीरे धीरे जो थी वो डिसिपेट होने लगी, मतलब गायब होने लगी। डिसिपेट का मतलब होता है गायब होना, खत्म हो जाना। They started to see each other, वो अब एक दूसरे को एडवर्सरीज की तरह नहीं देखते थे। एडवर्सरीज का मतलब होता है ओपोनेंट, विरोधी की तरह और दुश्मन की तरह नहीं देखते, बल्कि एक ऐसे पड़ोसी के रूप में देखते थे जो जरूरत के समय वहाँ उपस्थित हो। ऐसे पड़ोसी के रूप में एक दूसरे को अब देखते थे। When Ben's fence needed repair, Alice offered to help without hesitation. And when Alice's cat went missing, Ben spent hours searching the village until he found it safe and sound. जब जो बैन की दीवार थी उसे रिपेयर की ज़रूरत थी, मरम्मत की ज़रूरत थी, तो एलिस ने उसे अपनी हेल्प ऑफर करी विदाउट हेजिटेशन, बिना किसी हिचकिचाहट के। हेजिटेशन मतलब हिचकिचाहट के। एंड when Alice cat, और जब एलिस की कैट मिसिंग हो गई, खो गई या गायब हो गई, तो बेन ने घंटों लगाए उसे सर्च करने में। पूरे गांव में उसने उसे तब तक सर्च किया जब तक कि वो कैट उसे सेफ एंड साउंड नहीं मिल गई। सेफ एंड साउंड का मतलब होता है सही सलामत।
Alice and Ben realized something profound. By breaking the cycle of tit for tat, they had discovered a newfound respect and appreciation for one another. Their once bitter rivalry had blossomed into a genuine friendship built on a foundation of empathy and kindness. Alice और बेन ने रियलाइज किया, महसूस किया कुछ गंभीरतापूर्वक। प्रोफाउंड का मतलब होता है गंभीरतापूर्वक, गहराई से महसूस करना। बाय ब्रेकिंग the cycle, जो साइकिल थी टिट फॉर टैट की, उसको उन्होंने तोड़ा। टिट फॉर टैट मतलब जैसे को तैसा करने वाली जो उनमें भावना थी उसको उन्होंने ब्रेक किया। They had discovered, उन्होंने डिस्कवर किया एक नया जो रिस्पेक्ट की भावना उनके अंदर पैदा हुई थी और अप्रिशिएशन की एक दूसरे के प्रति, वो भावना उन्होंने डिस्कवर की, खोज करी। उन्हें पता लगा कि हम दोनों एक दूसरे को रिस्पेक्ट भी करते हैं और एक दूसरे को अप्रिशिएट भी करते हैं, तारीफ भी करते हैं। They are once bitter, जो उनके बीच की कड़वी वो राइवलरी थी अब वो पूरी तरह से खत्म हो, उसकी जगह एक जेन्युइन यानी असली जो मित्रता होती है, दोस्ती होती है, वो पैदा हुई और उसकी जो फाउंडेशन थी एम्पैथी और काइंडनेस से बनी हुई थी। एम्पैथी मतलब हमदर्दी, काइंडनेस मतलब दया से बनी हुई थी। Word of their transformation spread quickly throughout the village, inspiring others to follow suit. Word of their, उनके जो बदलाव की ये जो बात थी वो चारों तरफ गांव में चारों ओर बड़ी तेजी से फैल गई और इसे दूसरे लोग भी उसे अपनाने के लिए, सुविधापूर्वक अपनाने के लिए उसको फॉलो करने लगे और इंस्पायर हुए। And as the days turned into weeks and the weeks into months, the spirit of cooperation and harmony took root, transforming the once divided community into a place of unity and peace. And as the days turned, day जो थे वो सप्ताह में बदलते गए, सप्ताह महीनों में बदल गए और जो कोऑपरेशन की जो भावना थी और जो हारमोनी थी उन्होंने अपनी जड़ें ले ली। हारमोनी का मतलब होता है भाईचारे की भावना ने अपनी जड़ें फैलाई और जो एक डिवाइडेड कम्युनिटी उनकी वजह से हो गई थी उसकी जगह अब यूनिटी एंड पीस ने ले ली थी, यानी एकता और शांतिपूर्वक जो माहौल होता है उन्होंने अपनी जगह बना ली थी। पहले मतभेद का वातावरण बन गया था उन दोनों की वजह से, लेकिन अब जो वातावरण बना था गाँव का वो यूनिटी एंड पीस का दोबारा से बन गया। And so in a small village nestled among rolling hills, two neighbors learned the timeless lesson that sometimes the greatest victories come not from winning arguments but from finding common ground. And so इस प्रकार से जो छोटा सा वो गांव था वहाँ पे रोलिंग हिल्स जिसे हम कहते थे, वहाँ पे लोगों ने अच्छे से रहना सीख लिया और दो नेबर्स जो थे उन्होंने भी एक टाइमलेस, कभी एक अनंत लेसन सीखा इस चैलेंज से कि कभी कभी जो बड़ी बड़ी विक्ट्रीज होती हैं, हम जीत जाते हैं, विनिंग आर्ग्यूमेंट करना ये सही नहीं, उसकी जगह एक कॉमन ग्राउंड हमें फाइंड करना चाहिए जहाँ पर मिल बैठ के हम अपनी समस्याओं को सुलझा सकते हैं। इन दोनों के से लेसन मिल गया। अगर वो एल्डर वन इनके बीच में इंटरवीन नहीं करता तो शायद इन दोनों के बाद कभी समझ में नहीं आता, वो हमेशा इसी तरह से लड़ते झगड़ते रहते और जो उस गांव की शांति थी वो उसको हमेशा डिस्ट्रॉय करते रहते। पीसफुल एनवायरनमेंट इन्होंने अपनी वजह से पूरी तरह से डिस्ट्रॉय कर रखा था। तो इस तरह से इस चैलेंज के द्वारा दोनों एक दूसरे से काफ़ी मित्रता से मिलने लगे और गांव में शांति छा गई। I hope ये लेसन आपको समझ में आया होगा। इसमें बहुत सारे फ्रेजेज और ईडियम्स को भी यूज किया गया है जिसके मैंने मीनिंग भी बताए हैं।
अगर ये कहानी आपको पसंद आती है तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं तब तक अगले वीडियो में। Till then, bye bye.